तो दोस्तों, आज हम बहुत ही शानदार ऐसा Dessert बनाएंगे जो बनाने में भी आसान है लेकिन बहुत ही ज़्यादा यूनिक है और इसका टेस्ट इतना लाजवाब है कि जब आप इसे बनाएंगे तो इसे बार-बार बनाने की इच्छा रखेंगे। तो चलिए फिर रेसिपी को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें पैन में पानी लेना है और इससे गर्म कर लेना है। इसमें वन फोर्थ कप छोटे वाले साबूदाना डालेंगे और इसे 10 मिनट के लिए हमें कुक करना है। जैसे इसमें बबल्स आने लगे, मतलब पानी अच्छे से उबल जाए और साबूदाना जैसे ही थोड़ा थोड़ा ट्रांसलूसेंट होने लगे, तब गैस की फ्लेम बंद करके इसे ढककर 15 से 20 मिनट के लिए हमें इसे ऐसे ही रख देना है। 15 से 20 मिनट के बाद दोस्तों जो साबूदाना है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और इसमें बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहेगा। आप देख सकते हैं साबूदाना अच्छे से फूल चुके हैं। और अब हमें दोस्तों इसे छानना है। छानते वक्त आपको इसे नॉर्मल पानी से धोना भी है दोस्तों, क्योंकि साबूदाने के अंदर काफ़ी स्टार्च होता है तो उसे निकालना बहुत ज़रूरी होता है। तो चलिए पानी से धो लेना है ताकि साबूदाना अच्छे से खिला खिला हो जाए और इसका सारा स्टार्च निकल जाए। छानने के बाद दोस्तों हम इसे एक साइड रखेंगे और अब हम लेंगे dragonfruit. जी हाँ दोस्तों, dragonfruit हमारे हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, बहुत ही हेल्दी है। तो इसका आप इस्तेमाल आपके डेली रूटीन में ज़रूर करिएगा। अब इसे हम हाफ कट करेंगे और इसके अंदर से जो पल्प है उसे निकालना है। तो दोस्तों आपको इसी कलर का dragonfruit लेना है इस Dessert को बनाने के लिए। तो यहाँ पर स्कूपर से मैं इसे स्कूप कर रही हूँ, लेकिन आप चम्मच से भी इसे निकाल सकते हैं। और इसे हम डालेंगे मिक्सर के जार के अंदर। और यहाँ पर मैंने पानी नहीं डाला है, लेकिन अगर आपको ज़रूरत पड़े तो थोड़ा पानी आप डाल सकते हैं। और इसे पीस लेना है। पीसने के बाद भी हम इसे छानेंगे, क्योंकि इसके अंदर जो काले बीज हैं, जो इसके सीड्स हैं, उसे हमें इस Dessert में नहीं डालना है, उसे हमें छान कर अलग कर लेना है। और ये जो पल्प है इसी के अंदर हमें साबूदाने को जो हमने धोकर रखा है उसे डाल देना है। तो यहाँ पर हमने इसे छाना था तो पानी बिल्कुल भी नहीं है। और अब इसे हमें लगभग 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही रख देना है। अब dragonfruit की वजह से जो साबूदाना है उसका कलर भी लाजवाब आ जाएगा और साबूदाने के अंदर dragonfruit की जो बेनिफिट्स हैं, जो इसके पोषक तत्व हैं, वो भी आ जाएंगे। चलिए इसे रख देते हैं। अब यहाँ पर हमें लेना है एक बोल में 2 टीस्पून अगर अगर पाउडर, साथ ही 1 टीस्पून कॉर्नफ्लावर डालेंगे और 2 टेबलस्पून डालेंगे मिल्क पाउडर। और ये प्री मिक्स हमारा रेडी है इस Dessert को बनाने के लिए। तो चलिए यहाँ पर हमने लिया है हाफ लीटर कोकोनट मिल्क। अगर आपके पास कोकोनट मिल्क नहीं है तो आप नॉर्मल मिल्क भी ले सकते हैं। इसमें हमने जो प्रीमिक्स बनाया है वो डालेंगे, हाफ कप शुगर डालेंगे और साथ ही आइसक्रीम फ्लेवर का एसेंस डालेंगे। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप इलायची का पाउडर डाल सकते हैं। साथ ही दोस्तों मैं एक बात और बताना चाहूँगी, अगर आपके पास अगर अगर पाउडर नहीं है तो आप वन थर्ड कप कॉर्नफ्लोर इसमें ऐड कर सकते हैं, तब भी आपका ये Dessert बन जाएगा। इसे लगातार मिक्स करके गैस को ऑन अप करना है और फिर इसे 10 मिनट के लिए पकाना है। तो दोस्तों जब आप ये सारी चीज़ें डालें तब गैस ऑन मत कीजिए, अच्छे से सारी चीज़ें डालने के बाद गैस को ऑन करके लगातार 10 मिनट के लिए पकाइए, ताकि जो अगर अगर है वो दूध में अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएगा और फिर दूध गाढ़ा होने लगेगा। जैसे ही दूध गाढ़ा हो जाए तब गैस की फ्लेम बंद करके अब आपको जो मेन प्रोसेस है ना उस पर ध्यान देना है। तो गैस बंद करने के बाद ही आपको जो हमने dragonfruit के अंदर साबूदाना छोड़ा था ना रेस्ट के लिए, उसे छान लेना है। यहाँ पर dragonfruit का जो पल्प है वो हमें नहीं डालना है, वैसे जो साबूदाना है उसे ही डालना है। और दोस्तों अगर आप नॉर्मल मिल्क यूज़ कर रहे हैं तो साबूदाने को थोड़ा सा धो लीजिए और फिर ऐड कीजिए, ताकि dragonfruit के अंदर जो भी हल्का खट्टापन होगा ना वो निकल जाएगा। और फिर आपको इसे डालकर हल्का मिक्स करना है, इसे कुक नहीं करना है, बस हल्का सा मिक्स करना है और फिर इसे एक डिश में ट्रांसफ़र करना है। तो दोस्तों अगर बनाते वक्त आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो या कोई भी डाउट हो तो आप डिस्क्रिप्शन सॉरी कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपको ज़रूर इसका जल्दी से जवाब देंगे। तो अब इसे हम लगभग एक घंटे के लिए सेट करने के लिए रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने फ्रिज में रखा था सेट करने के लिए और ये सेट हो चुका है। अब साइड के जो किनारे हैं उसे हम लूज़ कर लेंगे और इसे एक डिश में ट्रांसफ़र करेंगे। तो ये बहुत ही अच्छे से, बहुत ही आसानी से देखिए डिश से निकल आता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है इसे निकलने में। और अब हमें इसे कट करेंगे। तो मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखा रही हूँ कट करके भी कि ये कितना शानदार Dessert बन जाता है। कटिंग करते वक्त भी आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी और ये बहुत ही सुंदर और बहुत ही टेस्टी, साथ ही ये बहुत ही हेल्दी Dessert बनकर तैयार हो जाएगा। तो पहले आपको साइड के पीसेस अलग करने हैं ताकि आप अच्छे से पीसेस निकाल पाएँ। और दोस्तों अगर आप ये त्योहारों में या फिर आपकी कोई पार्टीज़ या फंक्शंस में बनाएंगे ना तो ये लोगों को एक न्यू रेसिपी लगेगी, सब इसे देखते रह जाएंगे और आपसे इसकी रेसिपी ज़रूर लेकर जाएंगे, है ना। बहुत ही लाजवाब और बिल्कुल नई रेसिपी। तो दोस्तों इसे हमने एक प्लेट में निकाल लिया है और कट करते वक्त आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर बिल्कुल जेली की तरह लगता है और खाते वक्त तो आपका दिल खुश हो जाएगा। ये इतना मज़ेदार, स्वादिष्ट और हेल्दी Dessert बहुत ही कम सामान से बनकर तैयार हो जाता है। तो कैसी लगी दोस्तों आज की रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।